नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। बहुत लोगों के मन में अभी भी ये कन्फ्यूजन रहता है कि जो हमारी करीबी आत्मा होती है उसमें और हमारे समुदाय की आत्मा में आखिर क्या फ़र्क होता है। क्या करीबी आत्मा और समुदाय की जो आत्मा होती है वो एक ही होती है कि एक अलग-अलग होती है? इसके बारे में आज हम डिटेल में जानकारी लेंगे दोस्तों। तो समुदाय की जो आत्मा होती है दोस्तों, वो किसे कहा जाता है, कैसे है कि आत्मा लोक में हम एक से सात जो लोग होते हैं उस किसी एक लोक में एक जगह पे रहते हैं। मतलब हमारी आत्मा का जो स्तर है वो जिस तरीके से होगा, अगर हम विकसित आत्मा हुए तो हो सकता है कि छठे या फिर सातवें लोक में हम वहाँ पे रहते होंगे। और इस तरीके से जिस तरीके से एक मध्यम स्तर की आत्मा होगी तो वो चौथे या फिर पांचवें लोक में हो सकती है। और जो निचले स्तर की आत्माएँ होती है वो एक से लेके तीन लोक तक कहीं पे हो सकती है। तो ऐसी जो आत्मा होती है वो डायरेक्टली लोक में मतलब किसी कहीं पे भी रहती है ऐसे नहीं होता। उस लोक में उसके एक जगह होती है, उसका एक खुद का समुदाय होता है, उसका जो विकास स्तर होता है ज़्यादातर उसके समुदाय के जो लोग हैं उनका भी वहीं पर विकास मतलब चल रहा होता है। और इस तरीके से अपने लोगों के साथ वो उस दुनिया में एक साथ वहाँ पे रहती है। मतलब एक उदाहरण के तौर पर देखा जाए तो जैसे हमारा जो क्लास होता है, मतलब एक क्लास में तकरीबन एक पचास साठ समझो बच्चे हैं, पचास साठ समझो विद्यार्थी पढ़ रहे, तो ऐसे जो विद्यार्थी है इस तरीके से हमारा समुदाय होता है। जैसे हमारा जो क्लास है उसमें मेरा जो कोई मतलब करीबी आत्मा होगी या फिर मेरे आ, कोई मतलब एक जो दोस्त होगा मेरे क्लास का, वो भी मेरे क्लास में ही होगा। मतलब मेरा और उसका जो फ़िलहाल हम पढ़ रहे हैं जिस छात्रा में है वहाँ पर हमारी जो विकासशीलता है वो एक ही तौर पे है। जैसे मैं एक बच्चा हूँ समझो, तो मैं फिफ्थ क्लास में हूँ, तो मेरे क्लास में जो भी बच्चे होंगे वो फिफ्थ क्लास के ही होंगे। तो इसी तरीके से आत्मा का विकास जहाँ तक होता है आत्मलोक में, उसी तरीके से उसके जो करीबी मतलब उसके जो समुदाय की आत्माएँ होती है वो उससे ही उससे कहीं ना कहीं रिलेटेड ही होते हैं। बहुत बार ऐसी जो हमारी मतलब करीबी आत्मा हो या फिर समुदाय की जो आत्मा हो, वो का उनका जो विकास स्तर है वो थोड़ा सा मतलब कुछ स्तर नीचे या फिर ऊपर ऐसे हो सकता है। तो इस तरीके से मैं अगर समझो कोई चौथे पांचवें लोक की आत्मा हो तो मेरे जो समुदाय होता है वो इस तरीके से होता है। समुदाय मतलब हमारे एक बड़ी स्कूल, एक बड़ी स्कूल मतलब आप समझ सकते हैं कि आत्मा लोक आप समझे, और उसमें से एक क्लास कोई तो पांचवी हो या फिर छठी हो, तो ऐसा वो हमारा समुदाय हो सकता है। मतलब एक क्लास मतलब एक समुदाय, इस तरीके से वहाँ पर दुनिया होती है आत्माओं की। और ये इस तरीके से मतलब जो हमारे क्लास में बच्चे होते हैं वो तादाद में समझो ज़्यादा है, पचास साठ है, तो ये सारे जो है वो मेरे समुदाय की आत्मा हुई। तो जो करीबी आत्मा है वो कौन होती है? करीबी आत्मा मतलब ऐसी आत्मा, हमारे क्लास में तो बहुत सारे बच्चे होते हैं, लेकिन उसमें से कोई दो तीन हमारे बहुत ही क्लोज़ फ्रेंड्स होते हैं, क्लोज़ दोस्त होते हैं। वो हमारे जो दोस्त हैं उनको हमारे बारे में सब पता होता है, हमें उनके बारे में बहुत पता चीज़ें होती है। जैसे बाहर हम एक दूसरे के साथ खेलते हैं, एक दूसरे का साथ टाइम स्पेंड करते हैं। तो इस तरीके से जो हमारी करीबी आत्माएँ हैं, जिनको, जिनके साथ हमारा जो रिश्ता है बहुत ही अच्छे से जुड़ा है, तो ऐसे जो आत्माएँ होती हैं उनको करीबी आत्मा कहा जाता है। मतलब हमारे समुदाय में हो सकता है कि बहुत सारी आत्माएँ हों, लेकिन उन सारों के साथ हमारा संबंध एकदम अच्छा नहीं होगा। हाँ, उनसे जान पहचान होगी, कभी कभार एक दूसरे को मदद करना होगा, लेकिन उनके बारे में हम ज़्यादा एकदम जुड़े हुए उनके साथ नहीं होते। मतलब ऐसी जो आत्माएँ होती है जिनके साथ हमारे जो बॉन्डिंग है वो बहुत ही अच्छा है। जो उस पचास साठ बच्चों में हमारे एक चार पाँच अच्छे दोस्त होंगे, उनको हम कह सकते हैं कि ऐसी जो आत्माएँ होती है वो हमारी करीबी आत्माएँ होती है। और जिस तरीके से हम धरती पर बार बार जन्म लेते हैं, तो इस तरीके से दोस्तों हमारी जो करीबी आत्माएँ जो होती है वो भी हमारे साथ ही जन्म लेती है और वो भी बार बार हमारे साथ जन्म लेके अपने हम एक दूसरे के विकास में एक दूसरे की मदद करते हैं। यहाँ पर कुछ लोगों को इस तरीके से भी सवाल आते हैं कि जैसे पृथ्वी पर कुछ बच्चे अकेलेपन से ही गुजरते हैं, जैसे उनसे भी कोई अगर दोस्ती करने की कोशिश करे तो वो उनसे ज़्यादा घुल मिलते नहीं हैं। तो आत्मलोक में भी ऐसी आत्माएँ होती है क्या? तो ज़्यादातर ये इस तरीके से नहीं देखा गया है दोस्तों। वहाँ पर यह देखा गया है कि जैसे पृथ्वी पर किसी एक इंसान ने कुछ ज़िंदगी काटी है और वो समझो आत्मलोक में चली गई है आत्मा, तो ऐसे समय में कुछ पल के लिए वो हो सकता है कि एकांत में रहे, लेकिन हर एक आत्मा का कहीं ना कहीं उसकी जो करीबी आत्मा है कोई ना कोई होती ही है ज़्यादातर। क्योंकि कुछ कहानियाँ ऐसी भी हुई थी दोस्तों कि जहाँ पर एक आत्मा जो थी वो विकास के कहीं ना कहीं ऊपर ऊपर जा रही थी, समझो वो पाँचवें लोक में है, तो ऐसी जो आत्मा है कुछ उसके जीवन में हुआ और वो कहीं ना कहीं माया में अटक गई या फिर उसके हाथों से कुछ बुरा कर्म हुआ, इसलिए वो एक दो लोग समझो नीचे आ गई। तब ये भी देखा गया था, देखा गया था दोस्तों कि ऐसी जो लोक की आत्मा है मतलब वो नीचे चली गई है, लेकिन नीचे जाने के बाद भी उसको कहीं ना कहीं उससे किसी दोस्ती हो सकती है या फिर निचले स्तर की कोई आत्मा जो उसके जैसे ही ऊपर से नीचे आई है, तो वहाँ पर तो उसका जो समुदाय है वो पूरी तरीके से बदल जाएगा, लेकिन फिर भी वहाँ पर भी उसके किसी के ना किसी से दोस्ती होकर वो कहीं ना कहीं उसको एक दूसरे को हेल्प करने की ज़रूर कोशिश करते हैं दोस्तों। मतलब एक कहीं ना कहीं एक दूसरे को सहारा देना, एक दूसरे का सहारा बनना, इस तरीके से चीज़ें जो होती है वो आत्माओं के साथ बहुत ही अच्छे से हो सकती है। इसलिए पृथ्वी पर समझो एक कोई इंसान अकेलेपन में से गुजर रहा है या फिर उसका कोई भी समझो इस दुनिया में अपना नहीं है, तो आत्मलोक में भी वो बहुत ही अकेले बेचारा किसी तरीके से ज़िंदगी काटेगा, ऐसे हमेशा नहीं होता। वहाँ पर उसके जो करीबी आत्माएँ हैं वो उसको हेल्प करेंगी, उसको सहारा देंगी, उसकी जो मार्गदर्शक आत्मा होगी वो भी उसकी मदद करेंगी। तो इस तरीके से जो आत्माएँ होती है वहाँ पर एक साथ रहती है दोस्तों।
तो इस तरीके से हमारे जो समुदाय की आत्माएं होती है उनके साथ भी जैसे किसी एक जीवन में वो हमारे एकदम करीबी कोई नहीं हो, लेकिन फिर भी उनके साथ हमारे एक मतलब एक दूर का भी रिश्ता हो सकता है हमारे इस जीवन में। इसलिए ऐसी जो आत्माएं होती है वो हमारे समुदाय की भी हो सकती है और जो हमारे करीबी आत्माएं होती है वो एकदम हमारे करीबी मतलब रिश्तेदार हो सकते हैं, हमारे दोस्त हो सकते हैं। तो इस तरीके से हमारे जो समुदाय की और अब हमारे जो करीबी आत्माएँ होती है वो हमारे जीवन में मतलब आत्मा के सारे जीवन में कहीं ना कहीं वो बहुत ही अहम अपना रोल निभाते हैं और उनके जीवन में हम भी एक अहम रोल उनके लिए होते हैं दोस्तों। तो इस तरीके से आज के इस भाग में हमारी जो करीबी आत्मा होती है और हमारे समुदाय की जो आत्मा होती है इनको हमने जानने की कोशिश करी दोस्तों। तो दोस्तों हम अपने अगले वीडियो में किसी नए विषय को लेकर मिलेंगे। तब तक आप अपना अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ज़िंदगी की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उन्हें पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भेजी जाएगी, जिससे घर बैठे वह पास्ट लाइफ रिग्रेशन का अभ्यास कर सकते हैं और उन्हें पाँच मेडिटेशन ध्यान की भी ऑडियोज़ भेजी जाएगी और इसके साथ साथ उन्हें पीडीएफ किताबें भेजी जाएंगी जो हिंदी और अंग्रेज़ी में है, जो मोबाइल पर या फिर लैपटॉप पर आप उसे पढ़ सकते हैं और दस ऑडियो बुक्स भी आपको भेजी जाएंगी। तो दोस्तों अगर आप इस संस्था के साथ जुड़ना चाहते हैं तो कृपया इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।